सो, Rajasthan Safaikarmi Bharti का नया नोटिफिकेशन आ चुका है। इसमें हम बात करेंगे नए नोटिफिकेशन में क्या-क्या नया है, नियम में क्या-क्या बदलाव हुए हैं, क्या योग्यता वही रहेगी जो पहले थी, सर्टिफिकेट जो किस किस तरह के सर्टिफिकेट वैलिड थे, एक साल वाला या दो साल वाला, बच्चों से संबंधित क्या नियम थे वो रहेगा, क्या वो रहने वाला है, जिन्होंने पहले आवेदन किया और पहले जो आवेदन किया उसमें फीस दी थी उसका क्या होगा, उनका क्या होगा, क्या सभी को आवेदन करना पड़ेगा या पहले आवेदन कर दिया उनको नहीं करना पड़ेगा, चयन कैसे होगा, इस बार चयन कैसे होगा। तो ये जो सारी सारे पॉइंट्स हैं Rajasthan Safaikarmi Bharti के, उन पर हम बात करेंगे। भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन पहले ही आ चुका था, मतलब कल आ चुका था। उसका लेटेस्ट अपडेट हमने टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप चैनल पर डाल दिया था। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। सबसे पहले हमारे व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप्स को ज्वाइन कर लें, जिससे सबसे पहले आपको अपडेट मिल जाएगी। अब हम चलते हैं कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। ये यहाँ पर देख सकते हैं, राजस्थान सरकार का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आ चुका है और यहाँ से इसके थ्रू मैं आपको सारी की सारी चीज़ें दिखाता हूँ। इससे पहले मैं आपको ब्रीफ कर देता हूँ छोटा सा जो शॉर्ट नोटिफिकेशन उसके बारे में वो आपको ब्रीफ कर देता हूँ। शॉर्ट नोटिफिकेशन देख लीजिए आप, ये है, ये है देखिए शॉर्ट नोटिफिकेशन। अब देखिए क्या है शॉर्ट में आपको बता देता हूं। देखिए <clears throat> जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट रखी गई हैं 23,820 पोस्ट हैं, ठीक है। और आवेदन शुल्क, प्रक्रिया और, और डेट्स हैं, वो डॉक्यूमेंट्स हैं, वो क्या रहने वाला है एक बार ब्रीफ में देख लीजिए। न्यूनतम 1/1/2025 को बेस माना गया है। 18 से 40 वर्ष इसमें जो एज क्राइटेरिया है वो है। एप्लीकेशन फॉर्म है वो 7 अक्टूबर 2024 से भरे जाएंगे और 6 नवंबर 2024 तक रात्रि तक भरे जाएंगे। आवेदन करने हेतु अपना जन आधार कार्ड अपडेट रहना चाहिए, उसमें आपका नाम, पिता का नाम, मदर्स नेम और एड्रेस अप टू डेट होना चाहिए। देखिए अगर फिर भी अगर त्रुटि रह जाती है तो 11 नवंबर से लेकर 25 नवंबर तक दोबारा से उसमें संशोधन किया जा सकता है, इतनी बात भी सामने आई है। इसके अलावा जो क्वालिफिकेशन है वो क्या रहने वाली है, आवेदनकर्ता राजस्थान का मूल निवासी हो, सफाई कर्मचारी पद हेतु शैक्षणिक योग्यता निर्धारित ही नहीं है।
सफाई कर्मचारी सीधी पद सीधी भर्ती पद हेतु योग्यता, सफाई कर्मचारी के पद पर भर्ती हेतु स्वच्छता जैसे सड़क की सफाई, सार्वजनिक सीवरेज की सफाई का एक वर्ष का कार्य अनुभव जो कि निम्न द्वारा जारी किया। वो सबसे बड़ा मामला यहीं पर अटका था पिछली बार भी ये भर्ती लटक गई थी। इसी ये जो मेन पॉइंट है वो ये है, आप चाहे कैसे भी हो कुछ भी हो आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन आपका आवेदन मान्य होगा या नहीं होगा वो इस सेकंड थर्ड नंबर पॉइंट पे डिपेंड करेगा। देखिए, सफाई कर्मचारी सीधी भर्ती पद हेतु पद हेतु योग्यता, सफाई कर्मचारी के पद पर भर्ती हेतु स्वच्छता जैसे सड़क की सफाई, सार्वजनिक सीवरेज की सफाई का एक वर्ष का कार्य अनुभव हो। ये कौन, ये जो एक्सपीरियंस है वो कौन देगा, उसका मान्य होगा। राज्य की नगरीय निकाय से सीधे ही नियोजित होने की स्थिति में मुख्य नगरपालिका या अधिकारी या उनके द्वारा अन्य प्राधिकृत अधिकारी, मैं इनको डिटेल में समझाऊंगा, संवेदक प्राधिकृत संस्था के माध्यम से नियोजित होने वाली स्थिति में संवेदक प्राधिकृत संस्था द्वारा जारी अनुभव प्रमाण पत्र जो संबंधित नगरीय निकाय के वरिष्ठ प्रबंधक ठोस कचरा या मुख्य प्रबंधक ठोस कचरा द्वारा संबंधित दस्तावेजों के सत्यापन उपरांत नगर पालिका एवं नगर परिषद के स्तर पर मुख्य नगर पालिका अधिकारी एवं नगर निगम के स्तर पर उपायुक्त कार्मिक या आयुक्त द्वारा प्राधिकृत ऐसा अधिकारी जो उपायुक्त के पद से निम्नतर नहीं हो, हस्ताक्षरित हो। और चयन प्रक्रिया सफाई कर्मचारी पद पर चयन नगरीय निकायवार विज्ञापित पदों हेतु प्राप्त आवेदनों में से पात्र अभ्यर्थियों का लॉटरी द्वारा लॉटरी द्वारा लॉटरी प्रक्रिया अपनाकर वर्गवार विज्ञापित पदों की संख्या के अनुरूप चयन किया जाएगा। अब सिलेक्शन कैसे होगा, इसका सीधा का सीधा मतलब है नगरीय निकाय से सीधे ही नियोजित, मतलब आप संविदा पे काम कर रहे हो, अस्थायी काम कर रहे हो, तो आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट वैसे ही मान्य हो जाएगा। उस जो मुख्य नगर पालिका अधिकारी हैं उसके द्वारा जारी किया हुआ कोई भी सर्टिफिकेट आपका मान्य हो जाएगा। दूसरा ये है कि संवेदक प्राधिकृत संस्था के माध्यम से जो भी सफाई से संबंधित काम, केवल और केवल ये ध्यान रख लेना, सफाई से संबंधित काम करने वाली संस्थाएं ही ये इसको जारी करेंगी। इसका मतलब पहले जो मांगे हुई थी वो इस नोटिफिकेशन में सटीक बैठ रही है। अब हर किसी का हर किसी का जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो नहीं चलने वाला है। संवेदक या प्राधिकृत मतलब ऑथोराइज्ड जो संस्थाएं हैं उनके माध्यम से नियोजित होने की स्थिति में संवेदक प्राधिकृत संस्था द्वारा जारी अनुभव प्रमाण पत्र जो संबंधित नगरीय निकाय के वरिष्ठ प्रबंधक या पालिका नगर निकाय के स्तर पर जो काम कर रहे हैं उनका ही मान्य होगा। जो मांगे थी वो लगभग मान ली गई है। बाकी इस पॉइंट को डिटेल में हम आगे लेकर चलेंगे। चयन प्रक्रिया है वो किस प्रकार से होनी है, देखिए सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग राजस्थान द्वारा विकसित ऑनलाइन सॉफ्टवेयर के माध्यम से होगी। इसका मतलब ये है कि जो लॉटरी प्रक्रिया है वो ऑनलाइन जो सॉफ्टवेयर बनाया हुआ है उसके माध्यम से की जाएगी। तो अगर इस विज्ञापन की हम ब्रीफ में बात करें तो हमें ये विज्ञापन ऐसे बोल रहा है कि अभी भी लॉटरी के माध्यम से चयन किया जाएगा और एप्लीकेशन है वो इस तारीख से स्टार्ट हो जाएंगे। सारी की सारी चीज़ें हमने बता दी है। अब बात करते हैं इसका डिटेल में जो नोटिफिकेशन है वो क्या रहने वाला है। डिटेल नोटिफिकेशन की भी हम बात कर लेते हैं। ये सारा का सारा जो नोटिफिकेशन है ये आपके लिए हम एक और वीडियो में लेकर आएंगे, क्योंकि इससे वीडियो बहुत ही बड़ा बनने वाला है। तो ये हम इस वीडियो में आप कमेंट कर दीजिए कि आपको ये डिटेल नोटिफिकेशन चाहिए, तो हम इसके लिए एक और फुल वीडियो बना देंगे जिससे आपको कोई भी तरह की परेशानी नहीं होगी। और एक और चीज़ मैं बता देता हूं, अगर आपको चाहिए लेटेस्ट सरकारी नौकरी की जानकारी तो गूगल में आपको सर्च करना है सरकारी जॉब डेट डॉट कॉम। ये सर्च करोगे तो सबसे पहले सरकारी जॉब डेट डॉट कॉम हमारी वेबसाइट आ जाएगी, वहां पर इस भर्ती की सारी की सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये देखिए कितने पेजेस का है, मैं बता देता हूँ। 21 पेज का जो नोटिफिकेशन है इसमें ये हैं सारी की सारी जो नगर निकाय हैं उनमें कितने पद हैं वो हैं। एप्लीकेशन फीस जो है वो नए जो नए न्यू फॉर्म एप्लीकेंट हैं उनके लिए सामान्य अभ्यर्थी हैं जो आरक अनारक्षित है उनके लिए 600, आरक्षित के लिए 400, दिव्यांगजन के लिए 400 हैं। अब एक जो इंपॉर्टेंट चीज है, पूर्व में एक बार ये शुल्क जमा करा चुके अभ्यर्थियों से दोबारा शुल्क नहीं लिया जाएगा, सबसे बड़ी बात यह है। पर यह ध्यान रख लेना, अगर आपको करेक्शन करवाना है तो 100 रुपये सभी से लिए जाएंगे, इसलिए करेक्शन की संभावना कम से कम रखें।
तो ये है सबसे बड़ी बात। तो इसको हम डेप्थ और आगे पूरी डिटेल में बना के और आपको जल्दी ही दे देते हैं। तब तक के लिए जो रिक्वायर्ड चीज़ें वो हमने आपको बता दी हैं। एक डिटेल वीडियो मैं बना देता हूं जिसमें इसकी सारी की सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। मिलते हैं एक और अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए और सभी के साथ में शेयर कर दीजिए।